बच्चों, हम क्लास बारह की गणित का अध्याय इलेवन त्रिविमीय ज्यामिति थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री के बारे में पढ़ रहे हैं। पिछले सेशन में हमने प्रश्नावली 11.1 के उदाहरणों को हल करना सीखा है। बच्चों, आज के इस सेशन में प्रश्नावली 11.1 के प्रश्नों को हल करना सीखते हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन संख्या एक। देखिए, यदि एक रेखा x, y और z x के साथ क्रमशः 90 डिग्री, 135 डिग्री और 45 डिग्री के कोण बनाती है, अर्थात अल्फा है यहाँ पे 90 डिग्री, बीटा है 135 डिग्री और गामा है 45 डिग्री के कोण बनाती है, तो इसकी दिक कोसाइन ज्ञात करना है, अर्थात हमें L M N के मान ज्ञात करना है। और L क्या है कोस अल्फा, M क्या है कोस बीटा और N क्या है कोस गामा, अर्थात L equal to cos alpha, M equal to cos beta और N equal to cos gamma, ये हमें मान ज्ञात करना है। और अल्फा बीटा गामा हमें दिया है कि दिशा कोण दिया है, दिशा कोण हमें दे रखे हैं, अर्थात एक्स एक्स के साथ में जो कोण होता है वही हमारा अल्फा होता है, अर्थात अल्फा इक्वल टू 90 डिग्री, ऐसे ही बीटा इक्वल टू 135 डिग्री और ऐसे ही गामा इक्वल टू 45 डिग्री ये हमें दे रखा है। इसलिए ये मान यहाँ पे रख देते हैं, इसलिए L equal to cos alpha, L equal to cos alpha और अल्फा का मान यहाँ रख देते हैं तो कोस 90 अर्थात ये प्राप्त हो जाएगा हमें जीरो के बराबर। ऐसे ही निकालते हैं अपन m का मान, तो m equal to cos beta और बीटा का मान हमें दे रखा है 135, तो यहाँ लिख देते हैं 135 और बच्चों ये प्राप्त होता है minus one upon root two. और ये कैसे आया इसकी भी बात कर लेते हैं। पहले अपन n का मान निकाल लेते हैं, n equal to cos gamma और वो गामा है 45 डिग्री, अर्थात कोस 45 और इसका मान होता है वन बाई रूट टू। अब बच्चों इसकी थोड़ी बात कर लेते हैं, इसके लिए हमें ट्रिग्नोमेट्री में जाना पड़ेगा। तो देखिएगा कोस 135 डिग्री इसको अपन लिख सकते हैं कोस 180 माइनस 180 डिग्री माइनस 45 डिग्री, यही आएगा। और बच्चों इसको अपन सोल्व करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास प्राप्त होता है कोस 45 और ये कौन से चतुर्थांश में आएगा, सेकंड में आएगा। और सेकंड में ए एस टी सी नियम लगाएंगे तो वहाँ पे साइन ही पॉजिटिव देता है, साइन और साइन का अपोजिट है कोसेक्स, वही पॉजिटिव देता है, कोस टेन ये तो नेगेटिव देता है, इसलिए यहाँ पे नेगेटिव लगाएंगे। और बच्चों ये माइनस और 45 डिग्री का मान हमें पता है, 45 डिग्री का मान देता है एक बटे रूट टू, इसलिए हमने यहाँ पे लिखा कोस 135 डिग्री का मान माइनस एक बटा रूट टू। तो बच्चों यहाँ से हमें L एम एन, अर्थात दिक्कोज्याएं हमने निकाल ली, वो हमने निकाली जीरो, माइनस एक बटे रूट टू और एक बटे रूट टू, और यही हमारा आंसर है। यही हमें पूछा था कि उनकी दिक्कोज्याएं बताओ जो अक्षों के साथ में 90 डिग्री, 135 डिग्री और 45 डिग्री, 45 डिग्री का कोण बना रहे हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन संख्या दो। एक रेखा की दिक कोसाइन ज्ञात करना है, एक रेखा की दिक कोसाइन ज्ञात करना है जो निर्देशी अक्षों के साथ समान कोण बनाती है। अर्थात यहाँ पे दिया हुआ है कि जो हमें अल्फा, बीटा और गामा, कोई रेखा हमारी जो एक्स एक्स के साथ में भी कोण बनाती है, वही वाई एक्स के साथ में बनाती है और वही जेड एक्स के साथ में कोण बनाती है। ये अल्फा था, ये हमने दिया था, ये अल्फा, ये बीटा और ये जो था वो गामा था। तो ये कह रहा है कि एक रेखा की दिक कोसाइन ज्ञात करनी है, कोई रेखा जो निर्देशी अक्षों के साथ समान कोण बनाती है। अर्थात ये दिया हुआ है क्वेश्चन में हमें दिया है कि alpha equal to beta equal to gamma, ये बराबर बनाती है। अर्थात इसके दिक कोसाइन निकाले अपन, दिक कोसाइन, और दिक कोसाइन होते हैं एल एम एन, अर्थात एल का मान कोस अल्फा, एम का मान कोस बीटा और एन का मान कोस गामा, और एल अल्फा बीटा गामा बराबर है, अर्थात अपन लिख सकते हैं cos alpha cos beta cos gamma, ये इनके दिक कोसाइन हो गए एल एम एन। और यहाँ से अपन ये बराबर है इसलिए अपन लिख सकते हैं cos alpha equal to cos beta, या यहाँ पे भी अल्फा ही लिख देंगे, बराबर है इसलिए इसको भी अपन कोस अल्फा लिखें और इसको भी कोस अल्फा लिखें। और ये क्या है बच्चों, हमारे एल एम एन प्राप्त हो गई, ये हमें एल एम एन का मान प्राप्त हो गया। ये एल है, ये एम है और ये एन है, और इनका संबंध हम जानते हैं, दिक्कोशियाओं का संबंध हम जान सकते हैं, वो होता है L square plus M square plus N square equal to one के बराबर होता है। तो यहाँ से अपन एल का मान रखते हैं अर्थात कोस स्क्वायर अल्फा, ऐसे ही एम का मान रखेंगे तो ये भी होगा कोस स्क्वायर अल्फा, ऐसे ही cos square alpha equal to one के बराबर है। ये मान हमने रख दिया, एल एम एन का मान यहाँ से रख दिया। अब देखिएगा यहाँ से कोस स्क्वायर अल्फा कॉमन ले ले, कोस स्क्वायर अल्फा, तो यहाँ पे भी वन, यहाँ पे भी वन और यहाँ पे भी one is equal to one.
अर्थात cos square alpha equal to one by three प्राप्त हो गया। हमें कोस अल्फा निकालना है, इसलिए cos alpha equal to plus minus one upon under root three. तो यहाँ पे हमारे पास में कोस अल्फा क्या हो गया, plus minus under root three, या अपन इसको लिख सकते हैं प्लस का वैल्यू लें तो कोस अल्फा बराबर plus one upon under root three, दोनों ले सकते हैं प्लस के भी माइनस के भी। ऐसे ही हमें कोस बीटा निकालना है, कोस बीटा अल्फा के बराबर ही है, अर्थात वो भी one plus minus one upon root three प्राप्त होगा। ऐसे ही कोस गामा, कोस गामा भी कोस अल्फा ही है, अर्थात उसका मान भी plus minus one upon root three प्राप्त हो गया। और ये क्या है, एल है, ये क्या है, एम है, और ये क्या है, एन है, और ये मिला के ही तो क्या बनते हैं, दिक कोसाइन, अर्थात उस रेखा के दिक कोसाइन हमारे पास में प्राप्त हो गए। वो हो गया plus minus one upon root three, ऐसे ही plus minus one upon root three, और ऐसे ही plus minus one upon root three, और यही हमारा आंसर है बच्चों। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन संख्या तीन। यदि एक रेखा के दिक अनुपात हमें दिए हुए हैं माइनस अट्ठारह, बारह और माइनस चार, तो इसकी दिक कोसाइन ज्ञात करना है। तो बच्चों यह इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है, हमें फॉर्मूला आना चाहिए। यहाँ हमें दिया है a equal to minus eighteen, b equal to twelve और ऐसे ही c equal to minus four, अर्थात हमें दिक अनुपात दे रखे हैं, दिक अनुपात ए बी सी का मान दिया हुआ है। और बच्चों दिक कोसाइन पूछ रहा है हमें, एल एम और एन के मान हमें पूछ रहा है, और इनका आपस में संबंध हम जानते हैं कि L equal to plus minus A upon under root A square plus B square plus C square होता है। ऐसे ही M equal to B upon under root A square plus B square plus C square, और ऐसे ही N equal to plus minus C upon under root A square plus B square plus C square. तो इनकी सहायता से अपन क्या निकालेंगे, दिक कोसाइन निकालेंगे। तो बच्चों देखिएगा, यहाँ से हम एल का मान निकालते हैं, तो L equal to plus minus, अब ए देखो बच्चों यहाँ पे दिया है माइनस एटीन, तो यहाँ लिख देते हैं minus eighteen upon under root minus eighteen का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस माइनस फोर का स्क्वायर का अंडर रूट लेना है। इसको सोल्व कर लेते हैं अभी। इसलिए L equal to plus minus, यहाँ पे है माइनस के एटीन अपॉन, देखिए इसको सोल्व करते हैं अपन, अट्ठारह का स्क्वायर करना है, अर्थात 324। ऐसे ही यहाँ पे 144 और ऐसे ही 16 प्राप्त हो जाएगा। इसका स्क्वायर किया तो 324, इसका किया तो हमें 144 और इसका किया तो 16 प्राप्त हो गया। ठीक है बच्चों, अब इसका योग करते हैं, इसलिए L equal to minus eighteen upon, यहाँ से अपन योग करते हैं तो ये अपना टेन फोर और यहाँ से तो ये फोर एट फोर प्राप्त हो गया, जिसका अंडर रूट लेना है। तो बच्चों देखिएगा, इसलिए L equal to minus eighteen upon, इसका अपन वर्गमूल करते हैं तो वो आता है अपने पास ट्वेंटी टू, अर्थात इसको काटते हैं अपन टू से काटेंगे तो माइनस नाइन बाई इलेवन प्राप्त हो गया। ये हमारे पास L का मान प्राप्त हो गया। ऐसे ही हमें M का मान भी प्राप्त कर लेते हैं। देखिए बच्चों, M, M equal to plus minus B upon under root A square plus B square plus C square होता है, अर्थात प्लस माइनस और बी का मान यहाँ से ले लेते हैं, क्वेश्चन में दिया हुआ है हमें पी इक्वल टू ट्वेल्व, तो यहाँ से अपन ट्वेल्व लिख देते हैं। ये लिखा ट्वेल्व अपॉन अंडर रूट, इसको अभी सोल्व किया यहाँ से, इसके सहायता दोबारा यहीं लिख देते हैं, ये फोर एट फोर जिसका हमने वर्गमूल किया तो ट्वेंटी टू प्राप्त हो गया। तो यहाँ लिख देते हैं four eight four, four eight four अर्थात प्लस माइनस ट्वेल्व बटे ट्वेंटी टू, और इसको अपन दो से भाग दे देते हैं तो देखिएगा सिक्स बाई इलेवन प्राप्त हो गया। ऐसे ही हमें n का मान निकाल लेते हैं और n इक्वल टू होता है plus minus c upon under root a square plus b square plus c square, इसलिए n equal to plus minus और c का मान हमें दिया हुआ है, देखिए c का मान हमें देखा है माइनस फोर, तो यहाँ अपन रख देते हैं माइनस फोर, ये माइनस फोर अपॉन यहाँ पर निकाल चुके हैं, इसका मान क्या प्राप्त हुआ है ट्वेंटी टू, तो सीधा ही लिख देते हैं ट्वेंटी टू, इसलिए n equal to minus four by twenty two, ये भी दो से कैंसिल हो रहा है, इसलिए माइनस टू बाई इलेवन प्राप्त हो गया। तो इस प्रकार हमने एल एम एन का मान निकाल लिया, एल एम एन जिसका मान हमने निकाला, एल का मान यहाँ से देखिए ये निकाल लिया था हमने सबसे पहले माइनस नाइन बाई इलेवन, तो यहाँ पे लिख देते हैं माइनस नाइन बाई इलेवन। ऐसे एम का मान निकाला था सिक्स बाई इलेवन, तो यहाँ पे लिख देते हैं six by eleven, six by eleven. ऐसे एन का मान माइनस टू बाई इलेवन, और यही हमें पूछा है कि दिक कोसाइन बताओ, अर्थात एल एम एन के मान निकालो, और वो हमने निकाल लिए। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन संख्या फोर।
दर्शाइए कि बिंदु दो तीन चार माइनस एक माइनस दो एक और तीसरा बिंदु है पाँच आठ सात संरेख है। तो बात करते हैं, ये मान लेते हैं ए बिंदु है दो तीन चार, ऐसे बी बिंदु के निर्देशांक हमें दिए हैं माइनस एक माइनस दो एक और सी बिंदु के निर्देशांक दिए हुए हैं पाँच आठ सात। और क्वेश्चन में हमें बात करना है कि ये बिंदु से बनने वाली एक रेखा होगी, वो क्या है, एक संरेख है, अर्थात ए बी सी एक ही रेखा पे ये बिंदु है, संरेख। तो इसके लिए अपन बात करते हैं, पहले ए बी रेखा निकालेंगे, उसके दिक् अनुपात निकालेंगे, फिर बी सी रेखा के दिक् अनुपात निकालेंगे, और ये दिक् अनुपात अगर समान आते हैं या समानुपाती आते हैं तो अपन कहेंगे कि ए बी रेखा बी सी रेखा के समानांतर है। और फिर अपन देखेंगे समानांतर तो है पर इसमें कोई उभयनिष्ठ आएगा, अगर ए बिंदु बी बिंदु सी बिंदु कोई उभयनिष्ठ आता है तो कह लेंगे कि एक ही रेखा पर है, अर्थात संरेख है। तो पहले तो अपन बात कर लेते हैं ए बी, ये ए बिंदु, ये बी बिंदु, ये सी बिंदु। तो ए और बी रेखा, ए बी रेखा के दिक् अनुपात, अर्थात x two minus x one, ऐसे ही y two minus y one और ऐसे ही z two minus z one, अर्थात ये ए मिल जाएगा, ये बी मिल जाएगा और ये सी मिल जाएगा। और x2 ये आप दे रखे हैं, ये आपके x one y one z one, x two y two z two. तो ए बी बिंदु से यहाँ से निकाल लेते हैं दिक् अनुपात, इसलिए देखिएगा बच्चों यहाँ से अपन दिक् अनुपात निकाल लेते हैं। तो ए बी रेखा के दिक् अनुपात, इसलिए x two minus x one, तो एक्स टू है माइनस वन और एक्स वन है माइनस टू। ऐसे ही वाई टू, वाई टू है हमारे पास माइनस टू और वाई वन है माइनस थ्री, माइनस टू और माइनस थ्री। ऐसे ही जेड टू निकालते हैं, जेड टू ये वन और माइनस जेड वन है माइनस फोर, अर्थात यहाँ से हमें दिक् अनुपात ए बी सी का मान माइनस तीन, यहाँ पे अपने पास में माइनस पाँच और यहाँ पे देखिएगा माइनस थ्री प्राप्त हो गया, माइनस तीन, माइनस पाँच और माइनस थ्री प्राप्त हो गया। अब बच्चों अपन दूसरी रेखा निकालते हैं, बी सी रेखा, बी सी रेखा के दिक् अनुपात, और उसके लिए भी अपन x two minus x one, y two minus y one और z two minus z one इसकी सहायता से निकालेंगे। और बच्चों x two x one y one z one, तो इसको बोलेंगे अपन बी सी रेखा, तो ये x one y one z one और ये हो जाएगा x two y two z two, अर्थात हमें बी सी रेखा के मान दिक् अनुपात निकाल लेते हैं, बी सी रेखा के दिक् अनुपात।
इसलिए a इक्वल टू ए का मान यहाँ से x two minus x one तो पाँच माइनस एक तो माइनस ऑलरेडी है तो प्लस का हो जाएगा तो यहाँ लिख देते हैं फाइव माइनस और वो माइनस का plus one five minus one. ऐसे ही देखो बच्चों यहाँ पे ए का मान निकल गया x two minus x one और बी का मान निकालते हैं y two minus y one y two minus y one आठ एट और यह माइनस है तो प्लस के टू हो जाएंगे, तो यहाँ लिखेंगे एट प्लस टू। ऐसे ही सी का मान z two minus z one तो यहाँ से z two minus z one तो सेवन माइनस वन, तो यहाँ लिखेंगे सेवन माइनस वन, अर्थात ये सिक्स हो गया, यहाँ पे टेन हो गया और यहाँ पे सिक्स हो गया। तो यहाँ से हमें BC रेखा के दिक् अनुपात मिल गए, BC रेखा के दिक् अनुपात देखिएगा सिक्स टेन सिक्स। तो बच्चों हमने BC रेखा के दिक् अनुपात निकाल लिए छः दस छः, और AC रेखा के दिक् अनुपात अपन यहाँ से निकाल चुके हैं। देखिए AC रेखा के दिक् अनुपात यहाँ से, और बच्चों यहाँ पे देखो अपन माइनस कॉमन ले लें तो इसको भी अपन लिख सकते हैं थ्री फाइव थ्री, और यहाँ पे आप देखिएगा बच्चों इसलिए ए बी रेखा के दिक् अनुपात, रेखा के दिक् अनुपात वो हमारे पास में ही प्राप्त हो गए थ्री फाइव थ्री, तो इसको लिखा हमने थ्री फाइव थ्री। और बच्चों इसको अपन लिख सकते हैं, इसको या अपन इसको ऐसे भी लिख सकते हैं थ्री फाइव थ्री। तो अपन बोल सकते हैं कि ए बी रेखा के दिक् अनुपात और बी सी रेखा के दिक् अनुपात समान है या समानुपाती है, अर्थात अर्थात ए बी रेखा व बी सी रेखा के दिक् अनुपात समान है। और ए बी रेखा व बी सी रेखा में इन दोनों में क्या है, बी उभयनिष्ठ है, कॉमन है, उभयनिष्ठ है, अर्थात इसको यूं समझिएगा, एक बी रेखा है हमारे पास में, ये है हमारा मान लेते हैं ए और ये बी, तो ये एक रेखा है ए बी और दूसरी रेखा इसके समानांतर है, समान है इसलिए ये क्या है, समानांतर है। तो दूसरी रेखा भी क्या है, बी सी रेखा इसके समानांतर है, परंतु बी तो यहीं से स्टार्ट हो रहा है, ये अपना ए बी, ये ए बी। दूसरी रेखा क्या है, बी सी, इसके समानांतर है, परंतु बी तो यहीं पे है, तो बी सी यहाँ से ले लिया बी सी, तो ये क्या हो गया, एक ही रेखा हो गई ना। बी क्या है, इसमें उभयनिष्ठ है, इसलिए अपन यहाँ से कह सकते हैं, इसलिए ए बी व सी संरेख हैं, एक ही रेखा में है, और ये हमने सिद्ध किया। तो ऐसे बच्चों हमें सिद्ध कर देना है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन संख्या फिफ्थ। देखिएगा, एक त्रिभुज की भुजाओं की दिक् कोसाइन ज्ञात करना है। यदि त्रिभुज के शीर्ष हमें दिए हैं कि तीन पाँच माइनस चार और बी के बिंदु के शीर्ष है माइनस एक एक दो और सी बिंदु के शीर्ष है माइनस पाँच माइनस पाँच और माइनस दो। तो बच्चों हम हमें पूछा है दिक् कोसाइन अर्थात एल एम एन के मान पूछा है। तो एल का मान हम जानते हैं L equal to plus minus A upon under root A square plus B square plus C square होता है। ऐसे ही M equal to plus minus B upon under root A square plus B square plus C square होता है। ऐसे ही N equal to plus minus C upon under root A square plus B square plus C square के बराबर होता है। और ये ए बी सी क्या है, दिक् अनुपात है, दिक् अनुपात, दिक् अनुपात है ए बी सी। और हमें दे रखा है त्रिभुज के शीर्ष अर्थात ए बिंदु बी बिंदु सी बिंदु, अर्थात हमें दे रखा है, मान लेते हैं कि ये त्रिभुज है A B C, A B C, तो एक रेखा ए बी रेखा हो गई, एक बी सी रेखा हो गई और एक ए सी रेखा हो गई। तो ए बी रेखा के हम दिक् अनुपात निकालेंगे, दो बिंदु हो गए यहाँ पे, ये हो गए X one Y one Z one, X two Y two Z two, अर्थात तीन पाँच माइनस चार और माइनस वन वन टू। ऐसे ही हमारे पास में सी के लिए हमें दिक् अनुपात निकालना, बी सी रेखा के दिक् अनुपात, और दिक् अनुपात हम जानते हैं दो बिंदुओं के दिक् अनुपात हैं, दो बिंदुओं के बीच के रेखा बनती है उसके दिक् अनुपात हम जानते हैं, ये होता है X two minus X one, Y two minus Y one और ऐसे ही Z two minus Z one, ये होते हैं दिक् अनुपात अर्थात ए बी और सी। तो यहाँ से हमें दिक् अनुपात मिल जाएंगे और दिक् अनुपात से हम दिक् कोसाइन निकाल लेंगे, तो यही हमें पूछा है। तो पहले अपन बात कर लेते हैं दिक् अनुपात की। तो ए बी रेखा, ए बी रेखा के दिक् अनुपात, अर्थात ए बिंदु के निर्देशांक हमें दिए हुए हैं, ए बिंदु के निर्देशांक यहाँ से ले लेते हैं तीन पाँच माइनस चार, तो यहाँ ते थ्री फाइव माइनस फोर, और बी बिंदु के निर्देशांक दिए हुए हैं minus one minus one one two, minus one one और टू। तो यहाँ से हमें ये है हमारा एक्स वन, ये वाई वन, ये जेड वन, ऐसे यहाँ पे ये एक्स टू, ये वाई टू और ये जेड टू, अर्थात इसकी सहायता से निकाल लेते हैं। तो देखिएगा इसके दिक् अनुपात में मिल जाएंगे। तो a equal to X two minus X one, तो X two minus X one minus one और माइनस थ्री अर्थात माइनस फोर। ऐसे ही b equal to Y two minus Y one, Y two minus Y one, तो one minus five equal to minus four. ऐसे ही सी, सी के हमें दिक, दिक अनुपात मिल जाएंगे। देखो यहाँ से टू माइनस यहाँ पे टू और ये माइनस माइनस फोर अर्थात यहाँ पे सिक्स प्राप्त हो गया। तो ए बी सी अर्थात दिक अनुपात मिल गया, तो दिक कोसाइन निकालने हैं किसके, ए बी रेखा के, इसलिए एल इक्वल टू यहाँ से अपन लेते हैं L equal to plus minus A upon under root A square plus B square plus C square. तो यहाँ ए का मान मिल गया माइनस चार, इसलिए minus four upon under root minus four का स्क्वायर लिख देते हैं, तो यहाँ पे सिक्सटीन, यहाँ पे माइनस फोर का स्क्वायर ये भी सिक्सटीन और इसका स्क्वायर करते हैं तो थर्टी सिक्स। तो देखिएगा यहाँ से हमारे पास में प्राप्त हो गया माइनस फोर बटे एट सिक्स सिक्स सिक्स, तो एट हो गया, छः दूनी बारह अठारह, और यहाँ से तीन चार पाँच छः सिक्सटी एट। तो यहाँ से हमें L बराबर minus four upon sixty eight का अंडर रूट प्राप्त हो गया। इसी प्रकार देखिएगा इसको अपन सोल्व कर सकते हैं, तो L equal to minus four, इसको लिख सकते हैं सेवन इंटू फोर, अर्थात यहाँ से अपन लिख सकते हैं minus four upon two root seventeen, अर्थात अपन इसको लिख सकते हैं टू बटे अंडर रूट सेवनटीन, ये माइनस का टू बटे अंडर रूट सेवनटीन, अर्थात हमें एल का मान मिल गया माइनस टू बटे रूट सेवनटीन। और बच्चों ऐसे ही हमें m का मान मिल जाएगा, तो m इक्वल टू हमें मिल रहा है plus minus b upon under root A square plus B square plus C square. और यहाँ से देखिए बच्चों b का मान, तो b equal to minus four और अपॉन इसका मान यही रहेगा सेम, अर्थात यहाँ लिख सकते हैं टू रूट सेवनटीन। तो यहाँ से भी हमें m का मान minus two upon root seventeen प्राप्त हो गया। ऐसे ही n का मान देखिए तो n equal to plus minus c upon under root A square plus B square plus C square होता है, और c का मान यह हम निकाल चुके हैं छः, तो यहाँ लिख देते हैं सिक्स, अर्थात सिक्स अपॉन और इसका मान यहाँ से लिख देते हैं टू रूट सेवनटीन।
तो इसको अपन लिख सकते हैं थ्री अपॉन रूट सेवनटीन। तो हमारे पास में ए बी रेखा की दिक् कोज्याएँ, अर्थात ए बी रेखा की दिक् कोसाइन, ए बी रेखा की दिक् कोसाइन तो हमें प्राप्त हो गई माइनस टू बटे रूट सेवनटीन, माइनस टू बटे रूट सेवनटीन और थ्री बटे रूट सेवनटीन। ये हमारे पास में ए बी रेखा की दिक् कोज्याएँ प्राप्त हो गई। ऐसे ही हमें निकालना है बी सी रेखा की दिक् कोज्याएँ, ऐसे ही हमें इस बी सी रेखा की दिक् कोज्याएँ निकालनी है। तो बच्चों अपन बी सी रेखा की दिक् कोज्याएँ भी निकाल लेते हैं। तो देखिएगा बी सी रेखा की दिक् कोज्याएँ, बी सी रेखा की दिक् कोज्याएँ, दिक् कोसाइन। तो इसके लिए पहले तो हमें दिक् अनुपात निकालना पड़ेगा। दिक् अनुपात अर्थात दिक् अनुपात के लिए हमें x two minus x one, y two minus y one और ऐसे ही z two minus z one निकालना है। तो यहाँ पे हमारे पास में ये हो जाएगा x one y one z one और ये हमारे पास में x two y two z two. तो देखिए यहाँ पे बी सी रेखा के निर्देशांक लिख लेते हैं। तो बी के निर्देशांक लिख लेते हैं पहले, तो यहाँ पे लिख लेते हैं बी के निर्देशांक। तो बी के निर्देशांक हमें दे रखे हैं माइनस वन, वन, टू और ऐसे ही सी बिंदु के निर्देशांक देखिए minus five, minus five, minus two. तो यहाँ से अपन निकाल लेते हैं दिक् अनुपात अर्थात x two minus x one, तो माइनस फाइव और यहाँ से या माइनस वन लिखते हैं तो प्लस का वन। ऐसे ही वाई टू ये भी minus five mine y one, y न है माइनस वन, और ऐसे ही जेड टू माइनस टू और यहाँ पे माइनस टू। तो देखिएगा यहाँ से हमारे पास में माइनस फोर, माइनस सिक्स और यहाँ पे माइनस फोर प्राप्त हो रहा है। या अपन इसको लिख सकते हैं टू थ्री टू, ये लिख सकते हैं, एक ही बात है, समानुपाती संख्या है, तो ये इसको अपन लिख सकते हैं ए बी सी, अर्थात ए बी रेखा के दिक् अनुपात हमारे पास प्राप्त हो गए टू थ्री टू। अब हमें दिक् अनु दिक् कोसाइन निकालना है इस रेखा के दिक् कोसाइन, और दिक् कोसाइन के लिए हम जानते हैं L equal to plus minus A upon under root A square plus B square plus C square होता है। अर्थात ए का मान यहाँ से लिख देते हैं, ये हमारे पास में प्लस माइनस टू अपॉन दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, अर्थात देखिए इसलिए two upon four plus nine plus four का अंडर रूट, और इसको अपन लिख सकते हैं टू बटे आठ और आठ सोलह सेवनटीन अंडर रूट सेवनटीन। तो बच्चों ऐसे ही हमारे पास में एन, एन का मान मिल जाएगा एम, M equal to यहाँ b upon under root A square plus B square C square, और इसका मान तो यही आएगा, और b का मान हम निकाल चुके हैं थ्री है, तो यहाँ पे थ्री रख देते हैं, इसलिए थ्री अपॉन रूट सेवनटीन। ऐसे ही n का मान भी निकल जाएगा यहाँ से टू अपॉन सी का मान यहाँ पे है टू, तो इसलिए लिखा टू या सी प्लस इस फॉर्मूले लिखेंगे सी बटे plus minus under root A square plus B square plus C square का अंडर रूट लेना है, अर्थात इसका मान तो रूट सेवनटीन आएगा और सी का मान टू है, तो अपन लिख देते हैं टू बटे रूट सेवनटीन। तो अर्थात यहाँ पे हमारे पास में बी सी रेखा के दिक कोसाइन वो प्राप्त हो रहे हैं टू बटे रूट सेवनटीन, थ्री बटे रूट सेवनटीन और टू बटे रूट सेवनटीन। तो ऐसे अब मैं एसी रेखा के भी निकाल लेते हैं, तो देखिएगा बच्चों ऐसे अपन निकाल लेते हैं ए सी रेखा के दिक अनुपात, और उसके बाद में अपन दिक कोसाइन निकालेंगे, अर्थात x two minus x one, y two minus y one और ऐसे ही z two minus z one, अर्थात हमें ए बी सी मिल जाएगा। अब इसके लिए हमें यहाँ से लेना पड़ेगा निर्देशांक ए और बी, अर्थात ये x one y one z one और यहाँ से ए और सी है, सॉरी बच्चों, तो ये है पहला ए और ये दूसरा है सी का, x one y one z one, x two y two z two. तो यहाँ पे लिख देते हैं ए बिंदु के निर्देशांक है, देखिए यहाँ से two sorry three five minus four, three five minus four. ऐसे ही सी बिंदु के निर्देशांक हमें दे रखे हैं minus five minus five minus two, तो यहाँ पे लिख देते हैं minus five minus five minus two, अर्थात ये तो है एक्स वन, ये वाई वन, ये जेड वन, ऐसे ही ये एक्स टू, ये वाई टू और ये जेड टू। तो इसकी सहायता से यहाँ पे निकाल लेते हैं A equal to x two minus x one, अर्थात एक्स टू यहाँ से तो माइनस पाँच माइनस थ्री, तो यहाँ से तो हमारे पास माइनस का एट प्राप्त हो गया। ऐसे ही b equal to b equal to y two minus y one, अर्थात minus five upon minus y two minus y one, अर्थात ये माइनस फाइव, तो यहाँ से माइनस टेन। ऐसे ही सी देखो बच्चों, सी का मान z two minus z one, तो जेड टू है माइनस टू और जेड वन है प्लस, ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, अर्थात टू। या अपन इसको लिख सकते हैं, देखिएगा z two minus z one, तो यहाँ अपन इसको लिख सकते हैं ए बी सी ए बी सी इसके मान हमारे पास में माइनस एट, माइनस टेन और टू प्राप्त हो गया। या अपन इसको लिख सकते हैं फोर, फाइव और माइनस वन, एक ही बात है। ऐसा करने से क्या कैलकुलेशन थोड़ी सी इजी हो जाएगी, अर्थात L equal to plus minus A upon under root A square plus B square plus C square, अर्थात ए का मान फोर अपॉन फोर का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर प्लस माइनस वन का स्क्वायर का अंडर रूट ले लेते हैं। तो देखिएगा, इसलिए four upon sixteen plus twenty fifth plus one का अंडर रूट ले लिया। तो देखिए यहाँ से अपन इसको सोल्व कर लेते हैं, इसलिए L equal to four upon यहाँ से अपने पास में ये हो गया टू, इलेवन और टू, तो यहाँ से टू का वन तो थ्री फोर फोर्टी टू का अंडर रूट। तो इसको अपन लिख सकते हैं L, और ऐसे ही अपन M बराबर लिखेंगे, M बराबर इसी फॉर्मूले लगाएंगे, इसी फॉर्मूले B अपॉन ये कैसे कैसे हो जाएगा, और B का मान यहाँ पे अपने पास पाँच है तो सीधा ही अपन लिख देंगे यहाँ पे five upon under root forty two. ऐसे ही C मतलब ऐसे ही n का मान निकाल लेते हैं और n इक्वल टू यहाँ पे c रखेंगे upon under root A square plus B square plus C square, और c का मान माइनस वन निकाल चुके हैं तो यहाँ पे लिखेंगे सीधा ही माइनस वन अपटे अंडर रूट फोर्टी टू। तो बच्चों यहाँ से हमारे पास में किसके प्राप्त हो गए, AC रेखा, AC रेखा के दिक कोसाइन, दिक कोसाइन, अर्थात कोस अल्फा कोस, ये क्या है, कोस अल्फा है, ऐसे ये कोस बीटा है और ये कोस गामा है। तो ऐसे हमने इनके मान प्राप्त कर लिए हैं। तो त्रिभुज के शीर्ष दिए हुए थे, उसके निर्देशांक दे रखे थे, उसकी सहायता से हमने ए बी रेखा के दिक अनुपात निकाले, फिर उसके बाद में उसके दिक कोसाइन निकाले। ऐसे ही बी सी रेखा के दिक अनुपात निकाले और फिर उसके दिक अनुपात दिक कोसाइन निकालिए। और सेम ए सी रेखा के हमने पहले दिक अनुपात निकाले और दिक अनुपात से हमने दिक कोसाइन निकाल लिया। और उसके लिए फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला हमें आना चाहिए, एल बराबर plus minus A upon under root A square plus B square plus C square. ऐसे ही एम के लिए यहाँ पे बी रहेगा और एन के लिए यहाँ पे सी रहेगा, और इसकी सहायता से अपन एल एम एन अर्थात दिक कोसाइन के मान निकाल सकते हैं और वो हमने निकाल लिया। ठीक है बच्चों, तो बच्चों आज हमने इस सेशन में प्रश्नावली 11.1 के प्रश्न संख्या एक से लेकर के प्रश्न संख्या पाँच तक के प्रश्नों को हल करना सीखा है। बच्चों नेक्स्ट सेशन में हम प्रश्नावली 11.2 के उदाहरणों को हल करना सीखेंगे। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।